हेलो बच्चों, आज मैं Pooja Pathak फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक नई वीडियो लेकर। और ये वीडियो रिलेटेड है क्लास टू की मैरी गोल्ड इंग्लिश से and the chapter name is thewindandthesun। बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, लगातार इस चैनल के साथ बने रहिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी अपडेट हो, कोई भी वीडियो जैसे ही मैं अपलोड करूं वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। और साथ ही में वीडियो कैसी लगी है आप इसमें ज़रूर लाइक करें और जो भी आपके सुझाव हों वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में दें। ठीक है, तो चलिए शुरू करेंगे। thewindandthesun, ये स्टोरी है, it is a conversation between the wind and the sun. क्या कर रहे हैं वो लोग, कैसे बातचीत चल रही है, लेट्स सी। विंड, विंड यानी हवा बोलती है, sun, can you see that man, क्या तुम इस आदमी को देख सकते हो, वॉकिंग डाउन द रोड, जो कि रोड पर चल रहा है। I can get his coat off more quickly than you can. हवा कहती है कि सूरज, तुम्हें क्या जो सड़क पर चल रहा है आदमी वो दिखाई दे रहा है, मैं इसका कोट तुरंत उतरवा सकती हूँ उतनी जल्दी जितना कि तुम भी नहीं कर सकते। सन स्माइलिंग, तो सूरज हंसता हुआ बोला, we will see who is stronger. उसने कहा चलो देखते हैं कौन ज़्यादा स्ट्रांग है। I will try, I will let you try first. चलो मैं तुम्हें अलाउ करता हूँ कि तुम पहले कोशिश करके देख लो। विंड, हवा कहती है, puffing his cheeks and blowing hard. अब हवा ने अपने गालों को फुलाया और बहुत जोर से जो है वो हवा चलाई, हू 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 ऐसे करके, साए साए करके, हू हू करके हवा चलने लगी। Man, how strong the wind is today. अब आदमी सोचने लगा कि अचानक से इतनी तेज हवा कैसे चलने लगी। How strong the wind is today, कितनी तेज हवा है आज। It is blowing my coat away, ये तो मेरा कोट ही उड़ा देगी। I must hold it tightly round myself. तो उसने क्या किया कि कोट ना उड़ जाए तो उसने और जोर से कस के अपने कोट को पकड़ लिया। ये तो उल्टा ही हो गया, हवा चाह रही थी कि उसका कोट उतर जाए, उसने और जोर से पकड़ लिया। विंड ब्लोइंग हार्डर, अब हवा और तेज, अ, उससे बहना शुरू किया, हू हू ऐसे करके। Man pulling his coat more tightly, अब आदमी हवा जितनी तेज चले आदमी अपने कोट को उतना तेज और पकड़ ले। हाउ कोल्ड इट इज, अब उसको ठंडी भी लगने लगी। विंड बोलता है सन आई गिव अप। तो अब हवा कहती है कि भाई मेरे से तो अब नहीं हो रहा, मैं गिव अप कर रही हूँ। I can not get his coat off, मैं उसका कोट उतरवा ही नहीं पाई। तो सन कहता है नाउ इट्स माई टर्न। वो कहता है कि चलो अब मेरी बारी है, देखते हैं, लेट मी ट्राई, मुझे कोशिश करने दो। ही शाइन्स हार्डर, अब वो बहुत तेज चमका। Man what a funny day, अब आदमी कह रहा है कि अरे क्या दिन है ये, कभी तेज हवा चलती है, कभी एकदम से सूरज निकल आता है। It was so cold and now it is so hot. वो कह रहा है कि अभी अभी तक तो इतना ठंडा हो रहा था और अब इतना गर्मी लगने लगी।
सन शाइनिंग हार्डर, सूरज और तेज चमका, और तेज धूप उसने बरसाई। उसने कहा I will make him feel hotter and hotter. उसने कहा कि मैं इसको इतनी गर्मी लगा दूँगा बहुत ज़्यादा। Man swipe wiping his face, अब आदमी को पसीने आने लगे, वो अपना पसीना पोंछने लगा फेस का। I must take off my coat, अब उसको गर्मी लगने लगी तो उसने अपना कोट उतार दिया। Sun, wind I have won, I have made him take off his coat. उसने कहा कि लो हवा, मैं तो जीत गया क्योंकि मैंने इस आदमी का कोट जो है वो उतरवा दिया है। तो देखा ना, कभी किसी को चैलेंज नहीं करना चाहिए। हर किसी की अपनी शक्तियाँ हैं और हर कोई अपने आप में यूनिक है कुछ क्वालिटीज़ के साथ। तो अब आप लोग इस चैप्टर को खुद से पढ़ें, कॉम्प्रीहेंड करें और जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड लगे आप सबसे पहले उसको try to find it from the dictionary, और फिर भी आपको अगर ना मिले तो आप इसको कमेंट सेक्शन में लिखें। तो अब हम इसके न्यू वर्ड्स कर लेते हैं। सबसे पहला न्यू वर्ड है रोड यानी सड़क, कोट यानी एक तरीके का अंगरखा, ऊपर से डालने वाला कपड़ा, क्विकली यानी जल्दी में, स्ट्रॉन्गर यानी ताकतवर, चीक्स यानी गाल, वॉन यानी जीतना। Reading is fun. Question answer देख लेते हैं क्या है। What did the wind do to get the man's coat off? So the wind blow harder and harder. ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। What did the sun do to get the man's coat off? तो the sun shines stronger. ठीक है, ये हो जाएगा। Who won in the end, कौन जीत गया था लास्ट में? तो the sun won in the end. Okay, who said this to whom? I can get his coat off, मतलब किसने किससे क्या कहा ये? I can get his coat off more quickly than you can, ये कहा था विंड ने सन से। तो विंड, ये वाला क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा wind said to the sun, I will let you try first. अब किसने कहा था कि चलो मैं तुम्हें पहले, अ, अलाउ करता हूँ कोशिश करने के लिए? तो ये कहा था the sun said to wind, ये हो गया। हाउ कोल्ड इट इज, ये किसने कहा था? तो द मैन सेड दिस, ठीक है। I give up, I can not get his coat off, ये किसने कहा था? ये कहा था विंड ने। The wind said to the sun, ये सन से कहा था। I have won, मैं जीत गया, ये किसने कहा था? तो ये कहा था the sun said to wind, ठीक है। ये हो गया। लेट्स थिंक, ये आपके ऊपर है, आप करिएगा इसको। Find a rhyming word from the story for each. जैसे बन का हो जाएगा राइमिंग वर्ड स्टोरी में sun, S U N, hold का हो जाएगा कोल्ड, बोट का हो जाएगा कोट, ठीक है, फैन का हो जाएगा मैन, सनी का हो जाएगा फनी, ओके, पॉट का हो जाएगा हॉट। क्लियर हो गई ये सारी बातें? आगे बढ़ेंगे। Let's write. Here are some doing words in the story. Find three more doing words in the story that are ending in I N G, then write them. जैसे वॉकिंग है, स्माइलिंग है, ब्लोइंग है, पुलिंग है, तो ऐसे ही तीन I N G word हमको स्टोरी से ढूंढने हैं। तो चलिए वापस स्टोरी में चलेंगे। तो एक हो जाएगा पुलिंग, ये मिल गया हमको, ठीक है। एक हो जाएगा शाइनिंग, ये मिल गया हमको। एक हो जाएगा वाइपिंग। ये सब डूइंग वर्ड्स हैं, डूइंग वर्ड्स मतलब क्रियाएं हैं, ठीक है। तो ये हमने कर लिया है। अच्छा, पुलिंग हमने ऑलरेडी इसमें देख लिया था, तो हम कोई और देख लेंगे। ब्लोइंग है, ठीक है, पफिंग, ये पफिंग नहीं था अभी उसमें, तो ये पफिंग हो गया, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। Choose the right word from the box below and fill in the box, ठीक है। ये जो बॉक्स में हैं कुछ वर्ड्स, इनसे हमें यहाँ के जो ब्लैंक स्पेसेस हैं इनको भरना है। Let's complete the story. One day the wind and the sun had a competition. They to make a man take off his coat. तो क्या हो जाएगा? They started. First the wind, one second, तो इसमें क्या होगा? One day the wind and the sun had a competition. They wanted, ठीक है, इसमें आ जाएगा वांटेड। वो क्या चाहते थे? To make a man to take off his coat. वो चाहते थे कि इस आदमी का कोट उतर जाए। फर्स्ट द विंड ब्लू, तो सबसे पहले क्या किया? हवा ने बहना शुरू किया, ब्लू हार्ड, बहुत तेज़ी से हवा चलने लगी। The man his coat tightly, तो मैन ने क्या किया था? मैन पुल्ड, सॉरी ये आएगा, उसने बहुत ज़ोर से अपने कोट को पकड़ लिया। The pulled his coat tightly round himself. Then the sun, अब सन ने क्या किया? तेज तेज चमकना शुरू किया, तो started shining hard. The man felt, अब आदमी को कैसा लगने लगा? जब तेज धूप पड़ेगी तो आदमी को गर्मी लगने लगेगी, हॉट लगने लगेगा। And he took his coat, took off his coat, और उसने अपना कोट उतार दिया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। Look at these pairs of words with opposite meaning. Now write the opposite of, तो हॉट का कोल्ड हो जाता है ऑपोजिट, बिग का स्मॉल हो जाता है ऑपोजिट, स्ट्रॉन्ग का हो जाता है वीक। तो अब हमें इनके अपोजिट लिखना है। तो सबसे पहले गुड का हो जाएगा बैड, ठीक है, टॉल का हो जाएगा, एक मिनट, गुड का क्या हो जाएगा? बैड, टॉल का हो जाएगा शॉर्ट, ठीक है, हार्ड का हो जाएगा सॉफ्ट और ब्लैक का हो जाएगा वाइट। ठीक है, ये वाइट हो गया। क्रॉसवर्ड फन क्या करना है? Look at these pictures and complete the words in the puzzle. तो सबसे पहले इस पिक्चर को देखेंगे, फर्स्ट नंबर पे कौन सा है? मैन है, तो हम यहाँ पे एम ए एन लिख देंगे। सेकंड नंबर पे क्या है? ये कोट है, तो सी ओ ए और टी, सॉरी टी कोट हो गया। थर्ड नंबर पे क्या है? सन, तो थर्ड नंबर ये दिया गया है, तो एस यू एन हो जाएगा। फोर्थ नंबर पे क्या है? वाह, ये तो विंड है, डब्ल्यू आई एन डी, तो ये क्रॉसवर्ड पजल हमारी कंप्लीट हो गई। टीम टाइम, अब ये आपको रोल प्ले करना है, एक लोग विंड बन जाना, एक लोग सन बन जाना और अपना काम करना। ये एक स्टोरी है छोटी सी, let's read and answer. The a big wind, a big wind is blowing, look the leaves are flying, the wind can blow trees down, it can blow house down, my house is old, will it come down. तो अब हमें इससे बताना है कि the wind can blow down a house. देखिए इसमें दिया गया है wind is blowing, look the leaves are flying, हवा चल रही है और जो पत्तियां हैं वो उड़ रही हैं। The wind can blow trees down, जो हवा है वो पेड़ों को नीचे झुका रही है। It can blow house down, और वो घरों को भी नीचे झुका सकती है। My house is old, मेरा घर पुराना है। Will it come down, क्या ये भी नीचे आ जाएगा? तो इसमें है कि the wind can blow a house down, तो यस इसमें लिखा हुआ है the wind can blow down a field ये नहीं है, ठीक है। The wind can blow down a child ये भी नहीं है इसमें। The wind can blow down a tree ये सही है, ठीक है। तो ये हो गया। The wind can blow down a river ये क्रॉस है, ठीक है, क्योंकि रिवर के बारे में इसमें बात ही नहीं गई है। तो in this way we have completed this chapter. आप बताइएगा कि क्या चीज़ समझ में नहीं आई है, क्या अच्छे से समझ में आ गया है, और जो भी आपको कुछ क्वेश्चन और पूछने हो तो उसको ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछ लें। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हाँ, अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं Pooja Pathak अब आपसे इजाज़त लेती हूँ। मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ, एक नए स्टोरी या पोएम के साथ, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय। खुश रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए। बाय बाय बच्चों।